मुहम्मद शमी की पत्नी हसीन जहां उन्हें IPL दिल्ली की टीम से बाहर करवाने को लेकर कुछ भी करने को तैयार दिख रही है और अब तो हसीन जहां ने इसे लेकर एक बड़ा कदम भी उठा लिया है यही नहीं कदम भी ऐसा जिससे दिल्ली डेर डेविल्स टीम के CEO भी हैरान हो गए हसीन जहां शमी को IPL से बाहर करवाने के लिए दिल्ली डेर डेविल्स के CEO हेमन दुवा से मिली हसीन ने इस मुलाकात के बाद कहा कि उन्होंने अपने हर पहलू को हेमन के सामने रखा और उनसे कहा कि शमी को IPL के टीम में तब तक नहीं रखा जाए जब तक यू अपने घरेलू मसलों को सुल जा नहीं लेते यहां तक तो ठीक था लेकिन हसीन जहां ने इसके बाद कहा कि अगर शमी को IPL में खिलाया गया तो वो कुछ गलत कदम उठा लेंगी और इसके जमेदार दिली डे डेविस की टीम होगी हसीन जहां ने आरोप लगाया कि शमी के कई अफेर है और शमी ने मुझे काफी परिशान की है और इसलिए शमी को IPL ना खिला जाए अब हसीन जहां किसी भी कीमत पर शमी को IPL नहीं खिलने देना चाहती है और अब वो धमकियों पर उतर आई है ऐसे में सवाल यह है कि जब हसीन लगातार कह रही थी कि वो शमी का बुरा नहीं चाहती है और उनका करियर खराब नहीं करना चाहती है तो फिर शमी को आईपेल से रोकने के लिए ऐसे हद कंडे क्यों अपना रही है सवाल बड़े हैं प्ले मीडिया रिपोर्ट